Hi everyone, welcome back to my YouTube channel. Friends, चेहरे पे और हमारी बॉडी पे जो डेड स्किन सेल्स जमा हो जाती है वो एक नेचुरल प्रक्रिया होती है, बट अगर हम उसको टाइम पर रिमूव नहीं करेंगे तो वो हमारे लुक को ख़राब कर सकती है। और ये डेड स्किन सेल्स है ना, वो जैसे जैसे मौसम बदलता है, जैसे जैसे ये सीज़न बदलता है, उसी हिसाब से हमारी बॉडी पे और हमारे फेस पे जमा होती जाती है। और अभी तो विंटर सीज़न ऑलमोस्ट आ ही गया है, तो विंटर सीज़न में हमारे डेड स्किन सेल्स के साथ साथ हमारे टैनिंग भी बहुत ज़्यादा हो जाती है। तो उन सबको रिमूव करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी होता है हमारी स्किन ना, ताकि अच्छे से ब्रीथ ले पाए, अच्छे से सांस ले पाए। और डेड स्किन सेल्स को रिमूव करने के लिए ना आजकल मार्केट में बहुत सारे केमिकल्स वाले प्रोडक्ट अवेलेबल है। बट गाइज, आज के इस वीडियो में मैं आपको एक बहुत ही नेचुरल तरीका बताने वाली हूँ जिससे आप अपने बॉडी की जो डेड स्किन सेल्स होती है ना वो आराम से और ईजिली रिमूव कर सकते हो। फ्रेंड, आप tanning and dead skin cells के साथ साथ किसी किसी के ना बॉडी पर और ऐसे हैंड्स पे हैंड्स पे और लेग्स पे ना स्ट्रॉबेरी बम्स हो जाते हैं कुछ इस तरीके से, जो कि वो भी गंदे लगते हैं दिखने में, तो आप वो भी इजीली रिमूव कर सकते हो। तो फ्रेंड, मैं जिस प्रोडक्ट की बात कर रही हूँ वो है Gharsoaps का ये एक्सफोलिएटिंग बाथ ग्लो, और ये ना बहुत ही अच्छे से काम करता है और बिल्कुल नेचुरल तरीका है, आप अपनी डेड स्किन सेल्स को रिमूव कर सकते हो इससे। तो ये सबसे पहले हम बात करते हैं पैकेजिंग की, तो ये बहुत ही प्रीमियम पैकेजिंग में आता है, बहुत ही बहुत ही अच्छी पैकेजिंग है, क्लासी पैकेजिंग है इसकी। और इसके अंदर ना आपको ये प्रोडक्ट मिलता है, ये प्रोडक्ट आपको मिलता है फ्रेंड। और इसको यूज़ करना भी बहुत ही ज़्यादा इजी है और आपको हफ्ते में ना इसको एक बार यूज़ करना ही है। पीछे जो ये सारे मतलब इसके बेनिफिट्स लिखे हैं वो एक्चुअल में ये वर्क करता है। जैसे इससे इसको यूज़ करने से ना ब्लड फ्लो इंक्रीज़ होता है। और फ्रेंड, इसके पीछे जो ये यूजेस एंड बेनिफिट्स लिखे हैं ना वो बहुत ही मतलब रियल में ये काम करता है। एक्चुअली मैं इसको वन मंथ से यूज़ करती आ रही हूँ एंड इसका रिज़ल्ट ना बहुत ही ज़्यादा अच्छा है, बहुत ही इफ़ेक्टिव रिज़ल्ट देता है ये और इंस्टेंट रिज़ल्ट देता है। तो ये हमारे ब्लड फ्लो को इंक्रीज़ करता है और हमारे जो रिमूव जो विजिबल जो डेड स्किन सेल्स होती है ना उसको ईजिली रिमूव करता है और आपको एक ही बार में इसका फ़र्क भी दिखता है। और और जो हमारी टैनिंग हो जाती है, हमारी एक्चुअल जो स्किन का कलर है ना वो हाइड हो जाता है, तो वो भी कलर निखर के आता है। जो स्ट्रॉबेरी बम्स हो जाते हैं उसको भी अच्छे से रिमूव करता है। तो सब कुछ इसमें पीछे लिखा है और इसको कैसे यूज़ करना है वो भी सब कुछ अच्छे से लिखा है फ्रेंड्स। तो फ्रेंड, मैं इसका आपको डेमो भी दूंगी कि किस तरीके से आपको इसे यूज़ करना है। और वैसे भी ना बहुत ज़्यादा ये हार्ड भी नहीं है, बट आप इसको ना फेस पे थोड़ा अवॉइड करना, आप इसको केवल अपने हैंड्स पे एंड लेग्स पे पूरी बॉडी पे आप इसे यूज़ कर सकते हो, क्योंकि थोड़ा फेस के लिए हल्का सा ये हार्ड हो जाता है। और हमारी ये जो बॉडी की जो डेड स्किन सेल्स है ना उसको बहुत ही ईजिली रिमूव कर लेता है और बहुत ज़्यादा हैंडी है। और इसको यूज़ करना ना सबसे ईजी है। जब भी आप मतलब इसको यूज़ करने के लिए आपको कोई एक्स्ट्रा टाइम नहीं लेना पड़ेगा, आप जब भी बात लेने जाते हो तब ही आप इसे यूज़ कीजिए और इंस्टेंट आपको ये रिज़ल्ट दे देगा।
तो मैं दिखाती हूँ आपको इसको कैसे यूज़ करना है। फ्रेंड, जब भी आपको इसे यूज़ करना है तो आपको अपनी बॉडी को और हल्का सा इसको भी गीला कर लेना है, अच्छे से गीला कर लेना है। फिर उसके बाद में आपको धीरे धीरे अपनी डेड स्किन सेल्स को रिमूव करनी है। धीरे धीरे आपको अपने जो बॉडी पर इसको यूज़ करना है, इस तरीके से रब करना है। ज़्यादा हार्श नहीं होना है, वरना ज़्यादा हार्शली आप अपनी बॉडी पे इसको यूज़ करोगे तो इरिटेशन और रेडनेस का, रेडनेस हो सकती है। तो आपको बस जेंटली इसे अच्छे से अपने बॉडी पर इस तरीके से यूज़ करना है और इंस्टेंटली आप देखोगे कि आपकी जो बॉडी की जो डेड स्किन सेल्स है ना, वो आराम से रिमूव हो रही है। और इसको मैं वन मंथ से यूज़ कर रही हूँ, हर हफ्ते मैं इसको यूज़ कर रही हूँ, इसलिए मेरे इतनी ज़्यादा डेड सेल्स नहीं है। I hope guys आपको ये दिख रही होगी। देखो धीरे थोड़ी सी ही डेड सेल्स मेरी रिमूव हुई है, क्योंकि मैं इसको वन वीक में एक बार ज़रूर यूज़ करती हूँ और आपको भी इसे हफ्ते में एक बार यूज़ करना ही है। आपको इसे अपनी एल्बो पे, नी पे बहुत अच्छे से रब करना है ताकि जो अलग से जो डार्कनेस होती है ना वो अच्छे से रिमूव हो जाए। और ये देखो थोड़ी सी जो डेड सेल्स है वो आपको दिख रही होगी। और आप इसे नेक पे भी यूज़ कर सकते हो फ्रेंड। जब आप इसे गीला करते हो और अपनी बॉडी को गीला करते हो तो आप इसको पाँच मिनट का टाइम दीजिए ताकि ये अच्छे से सेट हो पाए।
तो आपको बस नॉर्मली से यूज़ करना है और बस इस तरीके से आपको पानी से अच्छे से वॉश कर लेना है। फ्रेंड्स, यही था मेरा वीडियो। I hope आपको अच्छा लगा होगा और बिल्कुल नेचुरल तरीका है, आप इजीली यूज़ कर सकते हो, ऑल स्किन टाइप है। तो फ्रेंड्स, और अगर आपको इसे परचेज़ करना है ना तो आप मेरा ये कूपन कोड यूज़ कर सकते हो और लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, वहाँ से परचेज़ कर सकते हो। तो I hope आपको वीडियो पसंद आया होगा। अगर पसंद आए तो लाइक करना प्लीज़, चैनल को सब्सक्राइब करना, बेल आइकन को प्रेस करना। Thank you so much, bye bye, take care.